हर मंतर की अपनी एक एनरजी होती है उसी तरह से हम नंबर की भी अपनी एक एनरजी होती है जब हम नंबर का सही तरीके से यूज करते हैं तो हम देखेंगे कि हमारी लाइफ के अंदर मिरेकल्स होना शुरू हो जाते हैं ये मिरेकल्स कोई दूसरा नहीं करता है आप खुद क जाते हैं आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा एंजल नंबर लेकर आई हूँ एंजल नंबर बहुत ही पावरफुल नंबर होते हैं अगर आप अपने पूरे फेत के साथ इस नंबर की चांटिंग करते हैं या अगर आप अपनी बाड़ी पर ये नंबर लिखते हैं पूरे विश्वास के साथ, क्योंकि जो भी हम करते हैं, अगर उसमें विश्वास नहीं डालेंगे, तो हमारे काम नहीं बनेंगे, तो जो नमबर में आपको आज बताने वाली हूँ, वो नमबर है. नमबर है. 1176 इस नमबर को आप अपने left hand के अंदर लिख सकते हैं या left body पर blue pen से लिख सकते हैं blue pen अगर available नहीं हो तो red color या green color के pen से भी लिख सकते हैं जिस समय आप ये number लिख रहे हैं उस समय मन के अंदर आपको ये सोचना है कि मेरा ये काम हो चुका है जी हाँ आपको ये नहीं सोचना है कि मेरा काम हो जाएगा आपको सोचना है कि मेरा ये काम already हो चुका है 1176 बोलें उसके बाद आपको अपनी affirmation बोलनी है जो affirmation बोलनी है उसे आपको 11 टाइम बोलना है कि मेरा इस date को ये काम हो चुका है माल लीजे आप 1176 नमबर को manifest कर रहे हैं जॉब के लिए तो आप ऐसे बोल सकते हैं 1176 मेरी जॉब इस date को लग चुकी है 1176 मेरी जॉब इस date को लग चुकी है ऐसे आपको 11 बार बोलना है अगर आप इस चीज को 11 बार बोलते हैं तो उस नमबर के अंदर जो एनरजी है और आपके बोलने से जो आपकी एनरजी क्रियेट हुई है ये दोनों एनरजी आपस में मिल जाएंगी और 11 टाइम एफर्मेशन बोलने से ये बहुत स्ट्रॉंग हो जाएगी और जो भी आपकी इच्छा है वो पूरी होनी शुरू हो जाएगी तो जो भी एनजल नमबर आपको दिया जाता है उसे आप पूरी फेलिंग के साथ करें खुश होकर करें बिल्कुल ऐसे खुश होकर करें जैसे कि ओल्लेडी ये चीज आपको मिल गई है आपका ये काम हो चुका है तो जब आप ऐसा करेंगे तो आपकी जो भी इच्छा है यूनिवर्स जरूर पूरी करेगा तो एनजल नमबर 1176 बहुत ही पावरफुल नमबर है बहुत जल्दी वर्क करता है जो भी आप चाते हैं वो आपको तुरंट मिलेगा एक बार आप इस नमबर को ट्राइ करके जरूर देखिएगा